दोस्तों बात करें तो आज के समय में AI एक ऐसा buzzword है जिसे हर कंपनी यहाँ पे यूज कर रही है। हाल ही में मोटोरोला का एच फिफ्टी प्रो लॉन्च हुआ। कहा जा रहा है कि world first A I powered pro grade camera है। इसके अंदर जो कलर्स होंगे वो आपके टोटली नेचुरल देखने को मिलेंगे और AI का यूज किया जाएगा। इसके साथ ही AI इनेबल्ड फीचर में मोटो अपनी मोटो AI को ले आया है। AI generative theming, AI photo enhancement, AI adaptive stabilization, ऐसी बहुत सारी चीजें। और इसके लिए स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री प्रोसेसर का यूज कर रहा है। और ऐसे ही देखा जाए तो यहाँ पे वन प्लस भी अपनी AI लेके आया जिसके अंदर AI इरेजर है। कोई ऑब्जेक्ट है उसे आपको फोटोग्राफ से रिमूव करना है तो आप उसको सिलेक्ट करके उसे रिमूव कर सकते हैं। इस टाइप की कुछ कुछ चीजें AI में आ रही हैं। लेकिन क्या ये वाकई में जो AI है क्या वाकई में यूजफुल है? अब एक बात बताऊं, इस टाइप के AI वाले फीचर मोबाइल फोन में बहुत पहले से थे। स्पेशली बात करें तो एम आई यू आई सालों पहले एक फीचर ले आया था, इसमें आप स्काई रिप्लेस कर सकते थे और मैजिक इरेजर जैसे टूल भी बहुत ज़्यादा मौजूद थे। लेकिन एक बात यह कि पिछले साल से क्या हुआ कि AI एक बहुत तेज़ी से buzzword आने लगा और कंपनीज को लगा कि मोबाइल फ़ोन में भी कुछ ना कुछ AI होनी चाहिए। हालांकि कुछ लेवल पे AI का एग्जैक्टली में यूज़ हो रहा है, लेकिन अभी भी हम उस लेवल पे नहीं पहुंच पाए। इवन बात करें जैसे Samsung की, तो Samsung जैसी कंपनी जो है वो AI के अंदर काफ़ी सारी नई चीज़ें करते हैं और गूगल की जेमिनाई को वो इंटीग्रेट किया, लेकिन अभी भी बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड यूज़ केस है। अभी के समय में ज़्यादातर चीज़ें मेरे हिसाब से gimmick है, कुछ ऐसी चीज़ें जहाँ पे अभी भी काम हो रहा है और आने वाले फ्यूचर में अगर हम देखेंगे, यानी कि हो सकता है इस साल के कुछ फ़ोन्स आए जिनके अंदर आप जनरेटिव AI का यूज़ करके आप कोई इमेज एक्सपेंड कर पाए, इमेज क्रिएट कर पाए, वो सारी चीज़ें। और हाँ, मैं ये भी बोल सकता हूँ कि AI का जो लेवल होता है ना, अभी हम बिल्कुल ही बेसिक लेवल पर है। धीरे धीरे टाइम आएगा ना तो हम बहुत एडवांस लेवल पे जाएंगे जब हम मोबाइल फ़ोन में बहुत ही हाई प्रोफाइल AI को यूज़ कर पाएंगे। मैं तो बस उस दिन का वेट कर रहा हूँ कि बिना इंटरनेट कनेक्शन के आप सारे AI Features का यूज़ कर लो, मतलब एटलीस्ट आप एक असिस्टेंट का यूज़ कर लो, जनरेटिव इमेजेस का यूज़ कर लो। ये सारी चीज़ें मोबाइल फ़ोन के अंदर ही कर पाना धीरे धीरे आने वाले समय में पॉसिबल हो पाएगा। बस उसके लिए हमें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन फिलहाल के समय में AI एक हल्का सा gimmick लग रहा है मोबाइल फ़ोन्स में। इसके साथ ही AI की फील्ड में बात करें तो गूगल जेमिनाई से रिलेटेड न्यूज़ है और वो न्यूज़ ये कहती है कि गूगल के लिए जो जेमिनाई है वो काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है, लेकिन अभी भी गूगल को ना यहाँ पे और ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि उसे अपनी जेमिनाई AI को और ज़्यादा परफेक्ट बनाना है और ज़्यादा बेहतरीन बनाना है, जिसके कारण जो गूगल है उसे और ज़्यादा पैसा बना सके। बेसिकली क्या है कि जेमिनाई AI आज के समय में गूगल सर्च को कॉम्पिटिशन दे रही है और गूगल सर्च पे वो एड्स दिखा के बहुत पैसा बनाते हैं, लेकिन जेमिनाई से वो पैसा नहीं बनाते। तो उनके कुछ प्लान्स हैं, जेमिनाई के कुछ फीचर्स ये लोग फ्री रखेंगे, लेकिन काफ़ी सारे फीचर्स का लोग पैसा चार्ज करेंगे ताकि यहाँ से भी पैसा बनाया जा सके। और हो सकता है आगे चल के ये एडवर्टाइजमेंट वगैरह भी इसमें इंटीग्रेट करे, क्योंकि जेमिनाई डेवलप हो रहा है, धीरे धीरे इवॉल्व हो रहा है और जैसे जैसे इसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, जैसे जैसे लोग इसको और ज़्यादा यूज़ करेंगे, वैसे वैसे गूगल के लिए एक मौका रहेगा यहाँ पे और ज़्यादा पैसा बनाने के लिए। इसी के साथ ही बात करें तो Samsung के बारे में न्यूज़ आ रही है कि आपको Samsung का फोल्डेबल तो याद होंगे, लेकिन यहाँ पे Samsung के फोल्डेबल्स की कीमत ज़्यादा है। लेकिन इस साल सुनने में आ रहा है कि Samsung अपना Fold FE निकाल सकती है, यानी कि गैलेक्सी Z Fold FE और Z Flip FE, जिसके अंदर स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू या एक्सिनोस ट्वेंटी टू हंड्रेड हो सकता है। बेसिकली कुछ जगह कॉस्ट कटिंग करके इन फोन्स की कीमत को एक लाख रुपए के नीचे एडजस्ट किया जा सकता है, जिस कारण से जो फोल्डेबल वाला मार्केट है वहां पे अपनी और अच्छी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस बनाए, क्योंकि डेफिनेटली Samsung को पता है कि चाइनीज कंपनी की तरफ से कंपटीशन आने वाला है फोल्डेबल्स में। अगर अफोर्डेबल ऑप्शन नहीं प्रोवाइड करेंगे तो Samsung यहाँ पे मार्केट लूज कर सकता है। बाय द वे जो Samsung के महंगे प्रीमियम फोन्स होते हैं ना, वो India में कॉर्पोरेट के अंदर ज्यादा बाय किए जाते हैं। खास तौर पे जी फोल्ड की बात करें, ये कॉर्पोरेट में ही बहुत ज्यादा बिकता है, तभी देखा जाता है ये नंबर वन है सेल्स के अंदर। आमतौर पर लोग फोल्ड को इतना लेना यहाँ पे पसंद नहीं करते, ये एक चीज़ है। तब इसके साथ ही बात करें तो नथिंग के फोन थ्री की इंफॉर्मेशन आ रही है। अभी कहा जा रहा है कि अभी आने वाले समय में नथिंग का आपको और भी दूसरी चीजें देखने को मिल सकती है, जैसे कि फोन थ्री के अंदर आपको एट एस जेन थ्री प्रोसेसर देखने को मिलेगा, ऐसा क्लेम किया जा रहा है। उसकी कीमत लगभग तीस से चालीस हज़ार के बीच हो सकती है। अगर चालीस हज़ार रुपये के आसपास एट एस जेन थ्री है तो मेरी नज़र में बहुत सॉलिड चॉइस होगी। लेकिन ये देखना है कि क्या इसके लिए अंदर वो क्या अपना कोई परफॉर्मेंस मॉडल, कोई प्रो मॉडल वगैरह निकालते हैं। अगर अपना परफॉर्मेंस या कोई प्रो मॉडल निकाले तो एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ हो सकती है। इसके साथ ही यहाँ पे बात कर सकता हूँ टेस्ला की। अक्सर हम बात सुनते रहते हैं Tesla India में आएगी, लेकिन फाइनली कुछ न्यूज़ निकल कर आई है। दो न्यूज़ है। पहली न्यूज़ तो है कि जर्मनी के अंदर इस समय जो टेस्ला है वो एक राइट हैंड ड्राइव वाली कार्स को डेवलप कर रही है, वो कार India के अंदर इंपोर्ट की जाएंगी शुरुआत में। इसके साथ अगली न्यूज़ आती है कि टेस्ला की टीम अप्रैल के महीने में India में विजिट करेगी अलग अलग जगह पे और अपना एक ईवी प्लांट सेटअप करेगी, जिसके अंदर जगह देखी जाएगी कौन सी जगह सही है, कहाँ हम प्लांट लगा सकते हैं, और वहां पे टेस्ला का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगेगा। शुरुआत में कुछ कारें बाहर से आएंगी, लेकिन धीरे धीरे प्लान है टेस्ला का कि India में कार्स बनाए। अब देखने वाली बात है कि India के अंदर ये किस टाइप की कार बनाते हैं, क्योंकि इनकी सबसे सस्ती कार की कीमत यूएसए में लगभग 33 लाख है और India के लिए 33 लाख की कार लाते हैं, इसे सस्ते में भी लाते हैं या फिर अपने आप को प्रीमियम खेलते हैं, ये एक देखने वाली बात होगी। इसके साथ ही यहाँ पर देखा जाए तो जियो और एयरटेल की फाइव जी की लड़ाई यहाँ पे चल रही थी और यहाँ पे जियो का जो फाइव जी यूजर बेस है वो है लगभग हंड्रेड मिलियन का और एयरटेल का फाइव जी यूजर बेस है वो है सेवेंटी फाइव मिलियन का, यानी कि यहाँ पे जियो आगे निकल चुका है एयरटेल से। अगर आप लोगों को नहीं मालूम तो 2022 में एयरटेल पहली कंपनी बनी थी जो India में अपना फाइव जी लेकर आई थी। उसके कुछ दिनों के बाद जियो लेकर आई, लेकिन जियो ने बहुत ज्यादा तेजी दिखाई, ज्यादा शहरों में गई, स्टैंड अलोन नेटवर्क को प्रोवाइड किया और एक तरह से देखा जाए तो फाइव जी को रेस को ऑलरेडी जीत लिया जियो ने। और तो और आज के समय में ज्यादातर जो लोग हैं ना वो जियो का ही फाइव जी यूज करते हैं, लेकिन एयरटेल भी बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। देखते हैं क्योंकि एयरटेल का भी स्टैंड अलोन नेटवर्क बहुत ही जल्दी आने वाला है। और इसी के साथ ही यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग न्यूज ये है कि यहाँ पे गवर्नमेंट ने वार्निंग इशू करी कि अगर आप कहीं भी पब्लिक चार्जिंग स्टेशन का यूज करते हो जहां पे डायरेक्टली USB चार्जिंग देखने को मिलता है, उसका आप यूज मत करें। बेसिकली क्या रहता है कि ऐसी कुछ जगह के अंदर जो USB पोर्ट होते हैं ना, उसको पीछे कहीं कंप्यूटर से कनेक्ट किया जाता है और जैसे अपना मोबाइल फोन अगर आपने USB केबल से कनेक्ट किया और USB चार्जिंग पोर्ट में लगाया तो डेफिनेटली मोबाइल फोन को लोग क्लोन कर सकते हैं। इस चीज को जूस चेकिंग यहाँ पर कहा जाता है। ये चीज काफी ज्यादा हो रही है आज के समय में, इसलिए और अगर आप पब्लिक चार्जिंग स्टेशन पे ही जाते हैं तो अपना खुद का चार्जर प्लग में लगा के फिर उसे चार्ज कीजिए। यूएसबी पोर्ट को यहाँ पे अवॉइड कीजिए, काफ़ी सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है वहाँ पे, समझ गए ना। ये एक वार्निंग थी और इसीलिए अगर आप लोग का डेटा वगैरह सुरक्षित रहे, ये एक चीज़ है। और इसी के साथ ही इंटरेस्टिंग न्यूज आई है एप्पल से रिलेटेड। अब एप्पल देखा जाए तो नेक्स्ट बिग थिंग के पीछे इतना ज़्यादा पड़ा है कि अलग अलग चीज़ें ट्राई कर रहा है। हाल ही में एप्पल ने अपनी एप्पल कार को कैंसिल कर दिया था, लेकिन अब एक न्यूज़ आती है कि एप्पल अपना एक होम ऑटोमेशन के लिए रोबोट बना रहा है। अभी पता नहीं एप्पल का विजन यहाँ पे किस तरफ जा रहा है, क्योंकि डेफिनेटली जब स्टीव जॉब्स थे तब एप्पल इनोवेशन और इन्वेंशन के पीछे ज़्यादा भागती थी। जब टिम कुक आए तो वो ऑपरेशन से आए थे, तो वो सारी चीज़ें स्मूथ करना चाहते थे, तो वहाँ पे देखा है तो इनोवेशन कम हुआ, इन्वेंशन कम हुआ, थोड़ी थोड़ी रिफाइनमेंट्स आपको देखने को मिले, लेकिन कोई भी नई प्रोडक्ट कैटेगरी को एक्सप्लोर नहीं किया गया। टिम कुक के टाइम पे ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कैटेगरी को बेटर बनाया गया। अभी टिम कुक का विजन यहाँ पर यह था कि एक एप्पल की कार आएगी, लेकिन वो प्रोजेक्ट कैंसिल हो गया। अब कहा जा रहा है कि होम ऑटोमेशन के लिए एक रोबोट बना रहे हैं। अब देखने वाली बात है एप्पल का रोबोट आता है क्या आता है, वो सारी चीजें। इसके साथ ही ये भी न्यूज निकल कर आई कि एप्पल की कार प्रोजेक्ट के अंदर और एप्पल वॉच के डिस्प्ले के लिए काफी सारे लोगों को हायर किया गया था, तो उन सारे लोगों को भी यहाँ पे नौकरी से निकाल दिया गया। काफी सारी चीजें चल रही है एप्पल के अंदर। धीरे धीरे एक्सप्लोर करेंगे कि एप्पल आने वाले समय में क्या कर सकती है और एप्पल के जो फ्यूचर प्रोडक्ट्स आएंगे वो भी ऐसा हो कि देखने वाली बातों की वो यहाँ पे क्या करते हैं। तो दोस्तों यार ये थी इस हफ्ते की कुछ टेक न्यूज़ जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। Thank you यहाँ बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.